हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से आप statsguru का यूज़ करके किसी भी तरह का क्रिकेट से रिलेटेड स्टैट पा सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले गूगल पर statsguru सर्च करना पड़ेगा। सर्च करने के बाद आपके सामने कई ऑप्शंस आ जाएंगे, जिसमें बैटिंग, टीम, बॉलिंग, पार्टनरशिप और कई ऑप्शन शामिल हैं। उसमें से आपको अपनी मर्जी का ऑप्शन चूज़ करना होगा जिससे रिलेटेड आपको स्टैट चाहिए। मैं यहाँ से बैटिंग चूज़ कर रहा हूँ। बैटिंग चूज़ करने के बाद आपकी स्क्रीन पे कुछ इस तरह का टैब आ जाएगा जिसमें कई अलग-अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो जो पहला ऑप्शन है यहाँ पे वो है टीम। आपको जिस टीम के प्लेयर्स का स्टैट चाहिए आप उस टीम को सिलेक्ट कर सकते हैं इस ऑप्शन में से। दूसरा ऑप्शन है ऑपोजिशन। आपको जिस ऑपोजिशन के खिलाफ के स्टैट्स चाहिए आप उस ऑपोजिशन को सिलेक्ट कर सकते हैं इस ऑप्शन से। तीसरे ऑप्शन से आप वेन्यू चूज़ कर सकते हैं, होम, अवे या न्यूट्रल। चौथे ऑप्शन से आप होस्ट कंट्री चूज़ कर सकते हैं, मतलब वो देश जहाँ पर मैच खेला गया था। उसके बाद एक ऑप्शन ग्राउंड का भी दिया गया है, इसके अंदर से आप सिलेक्ट कर सकते हैं जिस ग्राउंड के अंदर के स्टैट्स आपको चाहिए। अगला ऑप्शन है स्टार्टिंग डेट और एंडिंग डेट का। यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपको कब से लेकर कब तक का स्टैट चाहिए। और नीचे क्विक पिक का ऑप्शन भी दिया गया है जिसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं last one year, last two year, last five year, नहीं तो अपनी मर्जी का डिकेड भी सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद अगला ऑप्शन है मैच रिजल्ट का, जिसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं one match, lost match, drawn match या टाई मैच। लास्ट में आपके पास व्यू फॉर्मेट का ऑप्शन दिया गया है जिसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं overall stats, batting format, bowling format और इनिंग वाइज इनिंग स्टैट भी आपको यहाँ से मिल सकता है। और लास्ट में सबमिट क्वेरी पर क्लिक करके आप अपना स्टैट पा सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको ये वेबसाइट यूज़ करके दिखाऊंगा एक एग्जांपल के साथ। तो चलिए सबसे पहले हमें अपनी टीम चूज़ करनी होगी। तो मैं टीम चूज़ कर रहा हूँ इंडिया। होम, अवे और न्यूट्रल में से मैं अवे चूज़ कर रहा हूँ। अब बारी है ऑपोजिशन चूज़ करने की, तो मैं वेस्ट इंडीज़ को ऑपोजिशन के तौर पे चूज़ कर रहा हूँ। मैच रिजल्ट में मैं वन मैच चूज़ कर रहा हूँ। आपको कोई स्टार्टिंग डेट, एंडिंग डेट या ग्राउंड का फिल्टर चाहिए तो आप वो भी लगा सकते हैं यहाँ पे। तो अब हमें वेस्ट इंडीज़ के अंदर वन मैचेस में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले इंडियन प्लेयर्स की लिस्ट मिल जाएगी। जो statsguru का डिफ़ॉल्ट ओपनिंग मोड है वो टेस्ट है, इसलिए हमें टेस्ट मैचेस के स्टैट मिले हैं। अब अगर आपको यही सेम स्टैट बॉलर्स के लिए चाहिए सेम फिल्टर के साथ, तो दिया गया बॉलिंग का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। आपको सेम फिल्टर के साथ बॉलिंग स्टैट्स भी मिल जाएंगे। अगर आपको ओडीआई या टी ट्वेंटी का स्टैट चाहिए तो आप ऊपर से फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं और आपको सेम फिल्टर के लिए अलग फॉर्मेट का स्टैट मिल जाएगा। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.